देखिए उधर का तो खतम कर दो यार एक तरफ का खतम करो नसबा दूए वो चारू और छितराना नहीं चाहिए उठा के एक तरफ का धरिये देखिए पाइप को मातरा के हिसाब से अगर भूषा 10 कुंटल है तो दो फीट है एक जैसे ये दो फीट का उचाई होगा अगर ज़्यादा है तो तीन फिट का, समझ रहे हैं न, यह पाइप की मात्रा के हिसाब से पाइप की लंबाई चोड़ाई घटा सकते हैं, लेकिन यह एरिया पाँच फिट आपको कवर करना है, पाँच फिट और साइड में साथ फिट, अभी नहीं कि बहुत भूसा है तो य बढ़ियां काम कर रहे हैं, देखें यह इसके पाइप के सीधे सीज़, अब दोनों और से इसको बढ़ियां पहले पूरा सजा लीजिए, अब बराबर पहले दो देखो, ऊपर एक मिल बागुफा, वहां मत करो ना, पहले यहां पर डालो ने, यह सब चीज यहां दबा दोते जाओ, आईशे करते जाओ, इतर ऊपर जाएगा, अब वहां सकरा कर दिये, फिर यतना भूसा आपका नहीं आटेगा ने, अब दहने ब किये, फिर से लीक यहीं कर जाएगा ने, यहां तक इसको ढखका होना चाहिए, दबाया जाएगा, अब जो बचे का कल, अब यह फाइनल हो गया, इसमें करना क्या है, इसका जो असली तरीका है, कि इसमें बास लगा देना है, इसका एक फ्रेम आता है, तो हम लोग उने फ्रेम का बात छोड़ दिया, किसान भाई, चारो और खूंटी गाड़ दे, और पन्नी लेकर के एक दम, यानि यह कहीं टच ने करे पन्नी में, बास समझ नहीं, जैसे य जारू और जमीन पे बाकाइदा इंटा से दवा दीजिए, पाली हाउस की तरह, एकदम पूरा रहे, तो वो कांसेप्ट वही है, लेकिन इसमें अगर मालीजे यह सब साधन नहीं है, तो आप इसको पन्नी से ढग दीजिए, ढग दीजिए, लेकिन उलीक नहीं करना लेकिन तरह, पाली हुदो और झारू इसमे मालीजे से अटक्ष। पूरा पूरा करके उसको ठकी आराम से, एकदम, एकदम उधर पाइप ढखा और खिचिया इधर, बस अब थोड़ा सा इसको रखिए, थोड़ा सा ओल दीजिये, खिचिया था, बस अब एक काम करिये, सुनिये, अब इसको बढ़िया सा मोड करके वहाँ चिपकाईए दिवाल के पास, शिपकाईए, तोला हो, फूर्डो, ये आज जीरो दिन हुआ, क्या हुआ, मतलब आज का गिंती नहीं होगा, जीरो दिन का मतलब कुछ नहीं है, वो हम लोग अंगरेजों के भासा जादा बोलते हैं, वो मतलब आज थोक लगा दिये, ताज का गंती नहीं होगा, एक कल से होगा.